हेलो फ्रेंड, आपका स्वागत है class tenth chapter number three और चैप्टर नंबर थ्री का नाम यहाँ पर आप स्क्रीन पर भी देख रहे हैं, pair of linear equation in two variable. तो थोड़ा इसके बारे में भी हम समझ लेते हैं कि ये पहले तो ये जो चैप्टर्स के नेम दिए ना, इसी को पहले समझिए। चैप्टर नंबर जो थ्री जो यहाँ पर दिया हुआ है वो क्या कह रहा है, ठीक है। जैसे यहाँ बोला पेयर, पेयर मतलब होता है दो, जोड़ा, ठीक है। linear equation का मतलब होता है कि इसके पहले पॉलिनोमियल में भी आप पढ़ चुके हैं linear equation, लेकिन वन variable में पढ़ा था, ठीक है। यहाँ पर आप देखेंगे linear equation in two variable, two variable मतलब दो अननोन है, दो अननोन है। जैसे कि मैं अगर linear equation बनाऊं तो इस तरीके का, इस फॉर्म में, स्टैंडर्ड जो फॉर्म है linear equation का वो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, स्टैंडर्ड फॉर्म linear equation का, ठीक है। स्टैंडर्ड फॉर्म में क्या होता है वो मैं यहाँ पर पहले लिख देता हूँ। जैसे एक है तो A one X plus B one Y plus C one equal to zero, ये इक्वेशन वन है, ठीक है। जिसमें देखो एक तो आपका variable x है, दूसरा variable y है, ठीक है। ये A one B one C one ये कोई नंबर हो सकते हैं, ठीक है, कोई कांस्टेंट वैल्यू हो सकती है, बट variable टर्म क्या है, x है और यहाँ y है, ठीक है। और यहाँ बोला है ये, ये देखो x पे पावर वन है, y पे पावर वन है, जो variable टर्म है ना उसके ऊपर पावर वन है, कुछ नहीं पावर होता तो वन पावर होता है। तो इसका मतलब ही कह रहा है कि ये जो है एक पावर वाले को linear equation बोलते हैं, ठीक है, जिसकी डिग्री वन होती है उसको linear equation बोलते थे। तो यहाँ पर पेयर में चाहिए थे, एक और इक्वेशन बनेगा, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ A two X plus B two Y plus C two equal to zero. ये दो इक्वेशन बन गए, दो इक्वेशन मतलब पेयर में बन गए इक्वेशन, ठीक है। और दोनों में देखेंगे तो एक्स वाई variable टर्म है, एक्स वाई variable टर्म है, तो टू variable है, ठीक है। जरूरी नहीं है कि एक्स वाई ही यूज हो, कभी-कभी ए और बी भी यूज हो जाता है, कभी पी और क्यू यूज हो जाता है, ठीक है। तो यूज करने के लिए अल्फाबेट अननोन चीजें हैं तो यूज कर सकते हैं, ठीक है। कई बार ये एक्स वाई तो रहता है लेकिन उसके साथ मल्टीपल में जो ये ए वन है ना उसमें भी अल्फाबेट यूज हो जाता है। तो जो एक्स जो यहाँ पर है ना उसके पहले जो भी यूज होता है वो variable टर्म नहीं होता, उसका कोएफिशिएंट होता है, ठीक है। अब बात ये हो जाती है कि ये जो दो pair of a linear equation है, चलो ये तो बन गए, इसमें करना क्या है, ठीक है। तो सबसे पहले तो हम यह सीखते हैं कि ये जो linear equation है ना, इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो linear equation है ये भाई साहब ये स्ट्रेट लाइन है। क्या है ये? ये लाइन का इक्वेशन है।
ठीक है, लाइन का इक्वेशन है, ये दोनों क्या है, लाइन है, ठीक है। अभी ये दोनों लाइन किस तरीके से हैं उसके लिए डिफरेंट डिफरेंट कंडीशन है, ठीक है। अब कंडीशन में हो सकता है कि ये जो लाइन है वो क्या हो जाए, हो सकता है कि ये जो लाइन है वो क्या हो जाए, इंटरसेक्टिंग लाइन हो। इंटरसेक्टिंग का मतलब है ये दोनों लाइन आपस में एक जगह पे क्या हो जा रहे हैं, कट जा रहे हैं। ये दोनों लाइन एक जगह पे क्या हो रहे हैं, इंटरसेक्टिंग लाइन एक जगह पे कट रहे हो, ठीक है। या तो दूसरा हो सकता है कि ये जो दोनों लाइन है ना, कोइंसिडेंट लाइन हो। कोइंसिडेंट लाइन किसको बोलते हैं? कोइंसिडेंट लाइन उसको बोलते हैं कि एक ही लाइन पे दूसरी लाइन भी है, एक लाइन है उसी पे एग्जैक्ट दूसरी लाइन भी है। इसका मतलब हर जगह पे वो कट कर रहा हो, हर जगह पे टच है वो, तो कोइंसिडेंट लाइन उसको बोलते हैं। और तीसरा जो इम्पोर्टेंट है, तीसरा जो है इम्पोर्टेंट, ठीक है, वो है पैरेलल लाइन। क्या बोलते हैं उसको? पैरेलल, मतलब दोनों लाइन कैसे हैं, आपस में पैरेलल हैं। तो ये तीन आपके सामने लाइन के कंडीशंस हैं। या तो हो सकता है वो आपस में कट रहे हों, या हो सकता है कि वो एक दूसरे पे ही टच हो, और या तीसरा हो सकता है पैरेलल लाइन हो। ये तीन कंडीशंस हैं। अच्छा, ये तीन तरीके का लाइन है, लेकिन पता कैसे चलेगा? ये तो इक्वेशन के फॉर्म में दिए होंगे। ये जो दो इक्वेशन दिए हैं, ये पहला वाला, ये दूसरा वाला, ये तो इक्वेशन के फॉर्म में दिए हैं। पता कैसे चलेगा कि ये इंटरसेक्टिंग लाइन है, वो कॉन्सिडेंट लाइन है, ये पैरेलल लाइन है? तो उसको पता करने के लिए हर किसी का एक कंडीशन है। जैसे ये इंटरसेक्टिंग लाइन के लिए कंडीशंस क्या है, पहला कंडीशंस मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, आप A one upon A two निकालिए, ठीक है। देखिए x का कोएफिशिएंट और ये दूसरे वाले में x का कोएफिशिएंट, दोनों का रेशियो करिए और देखिए क्या आता है। फिर बाद में b one upon B two निकालिए, ये दोनों निकाल लेते हैं। अगर ये आपस में देखिए बराबर नहीं है, आपस में क्या है, बराबर नहीं है, तब इंटरसेक्टिंग लाइन होगा। A one upon A two निकाल लिया, B one upon B two निकाल लिया। इसको रिड्यूस फॉर्म में कर लेना, हम सबसे रिड्यूस फॉर्म, सबसे छोटा फॉर्म में कर लेने का। और फिर देखो कि ये आपस में बराबर हैं, बराबर नहीं हो तब इंटरसेक्टिंग लाइन होगा, बराबर है तो नहीं, बराबर नहीं है तो इंटरसेक्टिंग लाइन। अब दूसरा देख लीजिए, अगर आपने A one upon A two निकाला ठीक है, और b one upon b two निकाला, ये आपस में बराबर हो तो आपको एक और स्टेप करना पड़ेगा, c one upon c two भी निकालिए, ये कांस्टेंट टर्म वाला, ठीक है। अगर ये भी बराबर हो जाते हैं आपस में तब कॉन्सिडेंट लाइन हो जाएगा, ये भी बराबर हो गए तो कॉन्सिडेंट लाइन। पैरेलल लाइन के लिए है कि ये a one upon a two और b one upon b two ये आपने निकाला, आ ये भी बराबर थे, देखो यहाँ तक तो कॉन्सिडेंट लाइन की तरह जा रहा था, लेकिन ये वाला जो है यहाँ पर डिफरेंट हो जाता है, C one upon C two जो है ना वो बराबर नहीं होते हैं। तो ये कंडीशंस बताता है पैरेलल लाइन का, समझ में आ रहा होगा। तो ये सबका मैंने पहला एक कंडीशंस बता दिए, ये कंडीशंस है जिसकी वजह से हम इसको जानते हैं, ठीक है। कंडीशन के बेस पे ही लाइन को डिफाइन कर पाएँगे कि ये जो लाइंस है वो किस तरीके की लाइंस है, आपस में कट रहे हैं या एक के ऊपर ही है, या आप उनके बीच हमेशा पैरेलल, मतलब पैरेलल ही चल रहे हैं, ठीक है, उनके कभी भी वो इंटरसेक्ट नहीं करेंगे। अच्छा, अगर इंटरसेक्टिंग लाइन हो गई, इंटरसेक्टिंग लाइन हो गई तो उसके लिए कितने सोल्यूशन होंगे, मतलब इंटरसेक्टिंग है तो एक जगह पे इंटरसेक्ट करेगा, तो उसके केवल और केवल एक सोल्यूशन होंगे, जिसको हम बोलते हैं यूनिक सोल्यूशन। क्या बोलते हैं? यूनिक सोल्यूशन, ठीक है, एक केवल एक और एक सोल्यूशन मिलेगा। अच्छा, ये वाला देखिए, इसमें कितने सोल्यूशन मिलेंगे, कोइंसिडेंट लाइन हर जगह पे टच कर रही है, तो इसके इनफाइनाइट मैनी सोल्यूशन होंगे, इनफाइनाइट मैनी सोल्यूशन, ठीक है। सोल्यूशन आप लिख लेना, मैं शॉर्ट लिखा हूं सोल्यूशन का। और जो तीसरे की अगर ये मैं बात करूं, मतलब ये भी दूसरा ही पॉइंट होगा तीसरे वाले का, उसके नो सोल्यूशन होंगे, कोई सोल्यूशन ही नहीं होगा, ये ध्यान रखना, कोई सोल्यूशन नहीं, ठीक है। इसके एक भी सोल्यूशन कहीं कट ही नहीं रहे हैं, कहीं टच ही नहीं हो रहे हैं, ठीक है, ये भी ध्यान रखना, क्लियर। अच्छा, एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है कंसिस्टेंट और इनकंसिस्टेंट। देखिए, इंटरसेक्टिंग लाइन जो होती है उसका एक कोई भी सोल्यूशन मिले तो कंसिस्टेंट है, मतलब इसके एक सोल्यूशन मिल रहे हैं तो ये क्या है, कंसिस्टेंट है, क्या है, कंसिस्टेंट लाइन है, ठीक है। इसमें अगर मैं बात करूं कि कॉन्सिडेंट लाइन, तो इसमें भी सोल्यूशन मिल रहा है तो ये भी कंसिस्टेंट है, कंसिस्टेंट है, ठीक है। इसमें कोई सोल्यूशन नहीं मिल रहा है भाई साहब, इसमें कोई सोल्यूशन नहीं मिल रहा है तो ये क्या होगा, इनकंसिस्टेंट।
ये आपको याद रखने वाले पॉइंट हैं, ठीक है? समझ में आ रहा होगा, ठीक है? तो ये जो कॉन्सेप्ट है, ये जो पॉइंट है आपका, जो exercise one point sorry three point one है, उसके लिए ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है? अब ये उसके लिए इंपॉर्टेंट है तो उसी तरीके से इसको प्रिपेयर भी करना पड़ेगा। अच्छा, एक और चीज है, एक्सरसाइज अगर आप देखेंगे तो उसमें ग्राफ से रिलेटेड बात हो रही है, ग्राफ से रिलेटेड। तो ग्राफ कैसे इंडिकेट करना है वो चीजें मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको समझाऊँगा कि ग्राफ किस तरीके से प्लॉट करते हैं। कुछ क्वेश्चंस लूँगा, एग्जांपल लूँगा और ग्राफ के बेस पे देखो इसके जो ये यूनिक सोल्यूशन या इनफाइनाइट मेनी सोल्यूशन ये फाइंड आउट करना है ना, इसके कई सारे मेथड होते हैं। फिलहाल अभी के जो सिलेबस है ना उसमें आपका ग्राफिकल दिया है, एलिमिनेशन मेथड दिया है और सब्स्टिट्यूशन मेथड दिया है। प्रीवियस वाले सिलेबस में आपका एक क्रॉस मल्टीप्लिकेशन भी होता है। आगे अगर फर्दर स्टडी करते हो मैथ से रिलेटेड तो आपको मैट्रिक्स मेथड भी आता है, मैट्रिक्स के हेल्प से भी आप इसको सॉल्व कर लेते हो। तो कई सारे हैं, वे तो बहुत सारे हैं, बशर्ते आपको इसका कॉन्सेप्ट समझना पड़ेगा। ये टू वेरिएबल linear equation बनाने के लिए भी आते हैं, ऐसा नहीं है कि बना बनाया आपको मिलेगा और आपको सिर्फ सॉल्व कर देना है। ये टू वेरिएबल linear equation बनेंगे कैसे, वो चीजें भी यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो आप हमारे साथ बने रहिए और अगर आपको मेरी स्पीड स्लो लग रही है तो यहाँ पर यूट्यूब ने अच्छे से फीचर्स दिया हुआ है, स्पीड में 1.25 का स्पीड या 1.5 के स्पीड में आप देख सकते हैं। So thank you.